अच्छ रहा हैं ठीक है और वो बताईएगा आपके घर के अपका जहां घर है उसके पूर्व दिशा में कोई मन्निय या सिख्छन संस्थान, स्कूल, कॉलेज या पीपल का पेड है आपके घर के पूर्व दिशा में है सर मंदिर और पीपल का पेड दोनों है आपके घर के नॉर्थ वेस्ट में पानी क्या कुछ प्लेस है क्या चंद सरी लेटर या तो पानी हो नहीं तो माता जी का बेडरूम हो या वाइट कलर हो सर ऐसे तो वो सीवरेज वाला जो होता है वो वाला पोर्शन है और जो किचन वाला पोर्शन है वो भी उदरी तो पानी वगरा भरना करना वो सब उदरी होता है और साफ पानी चंद में आता है और खराब पानी जो नाली होता है वो राहू में आता है तो तो वैसे पानी होता है तो पानी होता है तो नौर्थ इस्ट में नौर्थ इस्ट में सणी सरी लेटर्ड सणी सरी लेटर्ड जैसे ब्लैक कलर हो गया लोहे का समान हो गया लोहे के अलमारी हो गई लोहे का ग्रील हो गया इसी परकार का स्टोर हो गया वो है क्या नौर्थ इस्ट में या सवनी देव की मूर्ती बगएरा नहीं सर ऐसा कुछ तो नहीं हाँ पीछे गैलरी में जो है वो पडोसियों का हमारा सबका एक जैसा सही है तो भाँ पर कुछ वो लोहे का सारिया बगएरा यह सब पड़े रहते है अच्छिस्ट में हाई हाई हाँ आपके घर के वेस्ट में सूरी की रोस्नी आने का कुछ है क्या या सूर्य का कोई पड़ा जिसे कौपर हो गया पर मतलब वो तामबा बोल रहा हूं कि यह हो गया या फिर रोस्नी आने के लिए खिड़की वगर या उपर का जो विंडिलेटर होता है या आपके पीताजी का बेट पर दर्वाजे प्रॉपर रहते है सूर्य के रोशनी उदर से प्रॉपर आती है खिड़की काफे बड़ी खिड़की और दर्वाजे है वेस्ट के तरफ यह बताईए कि बुद्ध से रिलेटर्ट भी कोई आइटम है क्या बुद्ध से रिलेटर्ट जैसे ग्रीन कलर हो गया, प्लांट हो गया या आपकी बूअजाद जो लेडिस हैं लेडिज मीश जो बहन है है लोगी फुआ है बेटी है इस परकार के उनसे रिलेटर्ट कोई वस्थ allow अई प्लांट्स जो हैं सरे उधरी है सारे प्लांट सर उधर ही हैं हमारे अगनी कोण ने चोटा मोटा जो गार्डन है गमले हैं वो सब उधर ही है घर का जो अगनी कोण होता है साउथ हेस्ट में मंगल से रिलेटर जैसे रेड कलर हो गया हनुमान जी की फोटो हो गई सहथ हो गया या आपके भाई का बेड्रूम है ऐसे कुछ अधर नहीं है ऐसे कुछ साउथ-इस्ट में कया है साउथ-इस्ट में तो सार वैसे तो एक तो बेड्रूम है ब्र भाई का नहीं है और उधर तो बस बैड है किस कलर का प्रेंट किया हुआ है गार में सर वाइट है वाइट पेंट है सफेदी वो पहले कली करवाते थे वैसे रेट कलर का नाइट बाल है नहीं सर गनेश जी की फोटो है बस अधि पूरा फोटो है राहू से रिलेटेड कोई आइटम उसमें साउथ इस्ट में राहू से रिलेटेड आइटम सर क्या होते हैं राहू से रिलेटेड आइटम राहू से रिलेटेड आइटम आपको हो जाएगा सिसा राहू में आता है विंड चाइम राहू में आता है विंड चाइम नहीं होता है विंड चाइम नहीं होता है उदर उसमें राहू सरे लेटेड आइटम में कैक्टस होता है नाग फनी यह जोपनी होता है उसके बाद नहीं सर्वांकाच है महां पर शीशा कि इतनी जो हमने बताए ना एक सिर्फ मंगल का आपके अनुसार नहीं मिला है लेकिन मंगल का भी आईटम होगा हो सकता है हाँ हो सकता है सुर वो भी हो क्योंकि मुझा आडिया ना हो हाँ और सर वो साउथीस्ट ही वो मतलब जिसको मैं तो उसमें क्या है डिगरी के अधार पर देखना है अभी क्या है कि आप साउथ हिस्ट ऐसे समझ लिजे कि एक दिशा को तीन भाग कर दीजे जैसे साउथ वाले दिवार का पीचो बीच हिस्सा जैसे तूरा दिवार आपका 20 फिट का है तो माल लिजे छे फिट बीच साउथ म में एक तरफ का साउथ हिस्ट में आईसे तो इस तरह से एक अनुमानित रूप से ही समझ लिए यादे साउथ के बाद अनुमानित रूप से इस तरह से यह हमने इसलिए कुछा है कि आप साउथ हिस्ट में बोले थे साउथ हिस्ट में मंगल का और साउथ हिस्ट में मंगल क झाल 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 झाल